जब जुल्म और अन्याय की आग भड़कती है और अधर्म का भैलता है अत्याचार तब आता है वो बनके रुद्र अवतार समुद्र की लहरों में कितना सुकून होता है ये तूफानों से गुजर कर ही समझ में आता है मेरा नाम है रुद्र मानिकवेल आज भी मुझे IPS की ट्रेनिंग और शपत ऐसे याद है जैसे कल की ही बात मैं रुद्र मानिकवेल शपत लेता हूँ पूरी श्रद्धार निष्ठा के साथ भारत के संबधान की रक्षा करूँगा मुझे अपने देश पर कर्व है और मैं हमेशा भारत माता की सेवा करूँगा जै हिन्स ट्रेनिंग के बाद बतौर एसीपी मेरी पहली पोस्टिंग मैंगलोर में हुई थी जिन्दगी मस चा रही थी लेकिन एक दिन सब बदल गया जर्म और कानून की कश्मकश से वो पहली मुलाकात अन्याए से जूजने का जस्बा, किताबों के आदर्श और इमानदारी बस यही मेरे हत्यार थे लेकिन जिन्दगी की कड़वी सच्चाई ने एक अलगी कहानी बया कर दी मैंगलोर में मोतीलाल नाम का एक व्यापारी था दौलत से खरीदे हुए शराफत के नकाब के पीछे छिपा एक ऐसा दरिंदा जिसकी हरकतों से शैतान भी फीका पड़ जाए नमस्ते, नमस्ते मैडम जी बताईए क्या देखेंगे देखें कितना ब्यूटिफूर लग रहा जी कमर पे देखेंगे जी जी जो माल पूरे शहर में किसी को नहीं मिलेगा जी अरे तुम कहां चल दी यह सेंपल चेक करो तु जा अंदर अख देश को लड़की की लाश पूरी तरस से जली हुई थी सर, इस केस को कोर्ट में साबित करना नामुंकिन है लगता है कातिन ने उसी इरादे से लाश को जलाया होगा खुद पर कुछ साहरा था मुझे, मेरे ही इलाके में किसी बेसाहरा लड़की के साथ ऐसा कैसे हुआ मन तुकिया, ठोक तु साले को एक बात है कि मुझसे अन्याए सेह नहीं उता है और अगर अन्याए मेरे इलाके में हो रहा हो, तो समझ लो, किसी की ख्यार भी प्रृब अन्याए क्या तेवर है भाई तुझे तो सरकार से ना मिलनों चाहिए सरकार का चमचा है तू यह उठा और चलता बन कभी देखा ना होगा इतना माल तुने वारंट कठा है वारंट इंसानों के लिए होता है तुझ जैसे भेडियों को बिना वारंट के ठोकता हूं मैं मैंने साले को गिरफतार तो कर लिया लेकिन भेर समझ में आया कि जो हद कड़िया हमें इन जैसों की गिरफतारी के लिए दी गई है उनसे तो दरसल हमारे ही हाथ बंदे हुए हैं यहां कानून तो बहुत हैं लेकिन साला लेकिन इंसाफ नहीं मुल्जम मोतिलाल सेट के खिलाफ पुलीस ना कोई सबूत ना कोई गवाब पेश कर सकी इसलिए ये अदालत उन्हें बाइज़द बरी करती है ये भग्वान ये कैसा आम्या है तेरा उसका मिने कुछ कोई सजा नहीं हुई ये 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 शावाज वकील साहब शाबाज होकाद दिखा दी सब को लाइट रहें थारा करना ओ आपको जो चाहिए वो सारे सबूतियां हैं बस आप अदालत में साबित करते हैं मोती लाल जैसे लोग समाज पर एक काला धबबा है है कि अगी पड़ें के तुझे कभी को सिनन साप उसने मेरी बेटी को मार दिया और वह असते हुए जा रहा है अब उसे अधिक पार्ट है आगां सिर्टित को ये गोली खोली बांदू सहाँ सहाँ, घर अगया सहाँ कि तुम्हारी शर्ट पर फूट यह क्या हुआ कुछ तो बोलो कि गोली भारदो जाब गोली भारदो गोली भार्दो जाब जाब छोड़ूंगी नहीं उसे किल साब उदर साइओ तूम उदर साओ यह बंदुक किसी काम की नहीं है साथ सिस्टम हमें ये वर्दी तो दे देता है लेकिन ताकत हमेशा अमीरों के हाथों में क्यों होती है लाचार नहसूस कर रहा था मैं सोच रहा था उस लड़की के बाप पर क्या बीट रही होगी ट्रेनिंग के दोरान जब पहली बार ये वर्दी पहनी थी तब नहसूस हुआ कि खाकी का अपना जुनून होता है अपना चस्पा होता है अपना नशा होता है ऐसा नशा जब कभी नहीं उतरता इस दीफा दे रहे हो मानता हूँ कि एक बेगुना की मौत हुई है लेकिन तुम्हारी गल्ती नहीं थी दिल पले ना बंद करो अरे यूटी में ये सब होता रहता है सर ये वर्दी मैंने सिर्फ पहनने के लिए नहीं पहनी थी ये वर्दी मेरी इबादत है इसे उतारने का दर्द सिर्फ मैं समझ सकता हूँ किताबों में जो पढ़ाया चाता था सर ये दुनिया उससे बिलकुल अलग है कुछ साहीं नहीं है सर मैं समझता हूँ रोत्रमानिक वेल लेकिन थोड़ा वक्त लो और ठीक से इस पर विचार करो नई सर जतना मुझे सोचना था मैंने सोच लिया जजबाती होकर फैसला मत लो अपने बारे में अपनी फैमिली के बारे में सोचो सचर रैंक होल्डर इस दीफा देकर करोगे क्या गाय चराओंगा सर एक हवा का जोगा जैसे सूखे पत्तों का ठेर भिखेर देता है वैसे ही एक आंधी ने मेरे उसूनों का महल तैस नहस कर दिया था समझ लो एक बार खाकी शरीर पर चड़ गई तो मानो आपकी खाल बन जाती है आज मैं अपने हाथों से अपनी ही खाल उधेर दे जा रहा था आई पी हस्ट्रेणिंग खतम करने के बाद वो एक लमहा जब मैंने हाथों में पहली बार बंदूग ली थी वो खुशी मुझे लगा वो आखरी सांस तक मेरे साथ रहेगी मेरी बंदूग जो हजारों गुनेगारों का वद करेगी वही वज़ा बनी एक बेगुना की जान लेने की वो दर्द मरते दम तक मेरे साथ रहेगा असिस्टन कमिशनर पुलीस रूद्रा मानिका वेल ने अपने ड्यूटी में लापरवाही बढ़ती है और उनकी गेर जिमेदारी के वज़े से एक बेगुना की जान चली गई IPC सेक्शन 287 के मुताबिक अदालत उसे 6 महीनों की सजा सुडाती है जहां हमें लगता है कि हमारी कहानी का अंत तै हो गया है उसी मोड पर भगवान एक नई कहानी शुरू कर देता है जेल में मेरी मुलाकात एक ऐसे शक्त से हुई जिसके दर्द ने मुझे एक नई राह दिखाई सर मेरा नाम नसरतुल्ला है तमिल नाडू के एक छोटे से गाउं में रहता था मैं मेरी पोती हीना कलेजे का टुकड़ा थी मेरी होटल क्लासिक में एक राक्षस की नजर उस पर पढ़ गई अर्जुन के मारन बहुत बड़ा उद्योग पती है हाथ दो के मेरी पोती के पीछे पढ़ गया और दिन रात उसे मैसेज करने लगा फिर फिर हीना ने मीटू का सहारा लिया पोस्ट वाइरल हुआ और मारन के रफतार हो गया मारन ने अपना फोन चोरी होने का बहाना बना कर ये साबिक कर दिया कि उसने ये मैसेजिस भेज़े ही नहीं थे और उसे बाइसद परी कर दिया गया उसी दोरान हीना ने अपनी कमाई से मुझे एक फोन दोफे में दिया था मैं फर्स्ट लास से पास हो जाओंगी इंशाल्ला बेटा ऐसे तुम घर कभी आ रही है अगले हफते पक्का आ जाओंगी दादाजी इस वक्त को ना आया एक से के नोटने जेल से रहा होने के बाद मारन पर मेरी पोती से बदला लेने का भूत सवार था मेरी आँखों के सामने मेरी पोती को बुरी तरह पीटा और अपने साथ ले गए घबरा कर मैं पुलिस टेशन चला गए सर ये देखिए सर जरा प्लीज प्लीज जब मैं वीडियो कॉल पर अपनी पोती से बात कर रहा था तो कुछ लोग उसे उठा कर ले गए मैंने दुबारा फोन लगाने की कोशिश की सर उसका फोन बंद आ रहा है पता नहीं क्या हुआ होगा उसके साथ प्लीज सर किसी ने मेरी बात नहीं सुनी फिर एक दिन पुलिस ने ख़बर दी कि हीना ट्रेन एकसिडेंट में मारी गई है और उसकी लाश मेरे घर भेज़ती लेकिन उसका चेहरा तक पहचान में नहीं आ रहा था मेरा दिल ये मानने को तयार ही नहीं था कि वो लाश हीना की थी वो पुलिस इंस्पेक्टर रतनाकर उसने सारे रिपोर्ट मैनेज करके अदालत में फर्जी डॉकुमेंट पेश किये और जज़ श्री निवासन ने ये फैसला सुनाया कि वो लाश हीना की ही थी और उसकी मौत सिर्फ एक एकसिडेंट ही थी मुझे मजबूरन खेर कानूनी तरीके से हथियार उठाने पड़े और मैं देखकर हैरान था कि ये एक बहुत बड़ी साजिश है और हिना जैसी और भी बहुत लड़किया हैं जो अचानक ही गयव हो ये सब तो सिर्फ एक खेल के महरे हैं साहब इन सब के पीछे किसी और बड़ी ताकत का हाथ है इस सब के पीछे जो भी है उस चौथे आत्मी को आपको ढूनना ही होगा साहब जिस तक आपको सिर्फ अर्जुन के मारन ही पहुँचा सकता है आप, आप कुछ करेंगे ना साहब जेल से निकलते ही मैंने सबसे पहले उस वियापारी को ठोट डाला अब बस हिना को ढूनना ही मेरी जिंदकी का मकसद है उस चौथे शक्स तक पहुँचने के लिए मुझे अर्जुन के मारन तक पहुँचना होगा जस तक पहुँचने के लिए मेरे पास एक प्लान है कानून की आड में रहकर ही इनसाफ किया जा सकता है मैंने उस जज श्री निवासन को इस तरह ठोका कि चैन्नाई में ट्रांसफर हुए कमिशनर को केस सॉल करने के लिए मेरी ही मदद लेनी पड़ी अब बस कल की ब्रेकिंग नेउस के बाद डेपार्टमेंट की कॉल का इंतसार है हम आपन और यह क्या हो गया इस वक्त की ताजा खबर हाइकोट जज श्री श्री निवासन पर गोलियां चला कर उनकी भीशन रूप से हत्या की गई है आज सुबह तकरीबन पांच बजे हाइकोट जज के ECR फार्म हाउस पर उनका पार्थिव शरीर पाया गया अपनी सुबह की सायर पर निकले श्री निवासन पर कुछ अंजान व्यक्तियों ने अचाना की भयानक हमला करके उनका कतल कर दिया यह कतल कैसे हुआ कादिल कौन है इसका पुलिस डिपार्टमेंट ने अब तक कोई खुलासा नहीं किया है अब हम कुछ भी बोल नहीं सकते जाइंद सार हम एक घंटे से इंदजार कर रहे हैं हाई कोट के जच को दिन दहाड़े मार डाला मजाग चल रहा है क्या इंद़ घ्चिणक के अ अ जद साप का मर्डर सुभे 5 बजे के आसपास हुआ है कातिल ने टोटल चार बुलेट फायर की है हर बुलेट अंदर जाकर बाहर आई है लेकिन क्राइम सीन पर हमें कोई भी बुलेट नहीं मिली है सबसे अजीब और कन्फ्यूजिंग पहलू यह है कि यह चार गोलियां दो अ बुलेट्स हैं वो एट एम डेवन टाइब गन से फायर की गई है लेकिन राइट साइड चेस्ट पर दो बुलेट्स किसी अजीब सी गन से फायर की गई है उसके बाद कातिल ने चाकू का इस्तिवाल करके जजज साथ का सर काट डाला ऐसा अजीब केस देखकर मैं हैरान ये बकवास तो न्यूज में भी चल रही थी मीडिया वाले सुबे से डिपार्टमेंट की धज्यां अड़ा रहे हैं एक आइडिया है सर मैंगलोर का पुराना एसीपी रुद्रा मानिकवेल याद है आपको सबर्दस पुलीस ओफिसर था ओले या फिफ्थ रैंक होलर एंड पुलीस ट्रेनिंग रुद्रा मानिकवेल का नाम सुनते ही मैंगलोर के एक-एक क्रिमिनल के रॉंग्टे खड़े हो जाते थे ही स्मार्ट और पूरी इमांदारी से अपनी ड्यूटी ने भाते हैं अगर आप उससे बात करेंगे तो शायद हमें कोई क्लू मिल जाए तो फिर फोन लगा हूँ से ओके सर हलो रुद्रा मानिकवेल कमिश्णर मुरुगन बोल रहा हूँ हाई सर कैसे हैं आप आप कैसे हो एकदम मज़े में सर रुद्रा मानिकवेल हाई कोट जट स्रीनिवासन के कतल की कोई न्यूस देखी हाँ देगा सर दो देन से न्यूस चैनल वाले वही पका रहे हैं काफी गोली बाहर निकलने के निशान हैं लेकिन बुलिट्स नहीं मिले हैं सिंपल सर हर गण से गोली निकलने का अपना अलग फोर्स होता है शरीर को छेदने के बाद गोली कितनी दूर जाकर गिरेगी इसका अंदाज़ा वही लगा सकता है जिसको गण का पूरा अभ्यास हो केस के लिए यह सही बंदा है इसी को सौ्प देते हैं सर लेकिन एक चोटी सी धिक्कत है छे महिने पहले मैंगलोर में हुए मोटिलाल सेट के के केस के बारे में तो आपने सुना ही होगा मानिकवल को उस केस के बाद चे महिने की सजा सुनाई गई था और वो नौकरी से भी स स्टीफा दे चुका है लेकिन रूद्रह इस केस के लिए सबसे सही ऑफिसर है किसी भी तर उसे मनाने की कोशिश करो डिपार्टमेंट की इज़त का सवाल है वो आखिरकार एक पुलिस ऑफिसर है समझ तो जाएगा ही कल मुझे उससे मिलना है ओके सब ठीक रूद्रह सब ओके फाइन सर्मिस्टर रूद्रह मानिक वेल आओ बैठो मुरुगर ने बताया मुझे तुम्हारा रेकॉर्ड लाजवाब है थांकियू सर्म पर बहुत ज्यादा प्रेशर है हमें ये केस बहुत जल्दी सॉल्व करना है इस केस में मुझे पूरी आजादी चाहिए किसी तरह का पॉलिटिकल इंटेफेरेंस नहीं होगा इसकी गैरंटी मैं देता हूँ पॉलिटिशन्स की टेंशन नहीं है उन्हें मैं समाल लूँगा मुझे अपने डिपार्टमेंट से भी कोई दखला अंदास ही नहीं चाहिए जो करूंगा अपने तरीके से पॉलिस में नौकरी तो सिफारिश से मिल गई लेकिन तू स्पेशल टीम में कैसे पहुंचा रहें स्पेशल सिफारिश थी ना जेहिन सर इंस्पेटर पंड्रीनाथ होनहार ऑफिसर महरष्ट्रा से ट्रांस्वर होकर आया है आपके काफी काम आ सकता है अकेला 10 के बराबर है ही सब इंस्पेक्टर नंद कुमार धरमदास मडर केस में असिस्ट किया था ही इंस्पेक्टर राजा गोपाल मुझे सिर्फ दो ओफिस चाहिए सर इस टीम में दस लोग होने चाहिए यह कमिश्णर साब का ओडर है तो हो गए ना तुम नहीं तो कहा है या दस के बराबर है आज से दुनों मेरे साथ काम करेंगे अरे अपना तो पत्ता ही काट दिया क्यों रहे तेरी स्पेशल सिफारिश का क्या हो गया मर गया मैं सर जट साहिब डेली साड़े पाच बज़े को उड़ जाते पौने साथ बज़े को योगा और मेडिटेशन साथ बज़े टेनिस खेलने जाते थे उसके बाद बीच पर व पंडरीनाथ साहिब हाँ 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 क्या बंकस चाहिए यार साहिब सुबह सुबह सारा मूड घराब कर दिया अच जिनाशा करके चाय बनाया लगते जिम जाके डोले शोले बनाने से खुज नहीं होता बैस टॉप फ्लोर खा लिया तेरा उसे भर साब जट साब के घर के लिए देर हो रही है सुन हम वाज शोक व्यक्त करने जा रहे हैं उसे वापत जिन्दा करने नहीं आराम से जाएंगे दो गंटा आराम कर लेता ना से फारिश से नौकरी मिले ना तुझे है चल चाय का पैसे दे जले सर लाइफ में पहली बार आए पेंगे सार के साथ गोईंग ए चिरगोट पीछा कर ओके सर बोलो इस वक्त कहां हो तो प्राइम स्पॉट पिछा पीछी अप राधी बैठा है क्या सॉरी सॉरी बाद में कॉल करती हूं अब अब आधी नहीं बैबी सीनियर इंस्पेक्टर है क्याओ में ना में दरा साहिब पंडरी पंडरी नाथ हम बेभी अलेफेंट केले हमें ठीक है घड़ दियाना बाय बैभी अलेफेंटी कोई नाम ₹ इतने लोग क्यों है यहां पर लंगर बट रहा है चल खाली करवाइन को साहिब इन लोगों से पूछताच करनी ज़रूरी या पूछताच करेगा खाली भोकट अपने को पकारेला है क्या बोला रहे कुछ नहीं साथ चर भी चड़िये श्यानों पंता है मैं कुछ नहीं बोला एई बेबी ऐलिफेंट इतनी कर्मी क्यों है तरम है बोला ना जाने थे सबको अरे फोन नंबर और आधार कड नंबर दो ले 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 ते गाचन काड़ और पासपोर्ट भी लेले सब्सक्राइब कमिंग विदाउट जीपीएस जगे तु सही है ना थैंक्यू मेरी राम प्यारी तुने टाइम पर पोजा दिया आहां इधर से पुरा दाली काल है आए क्रिमिनल फाइट और प्रमोशन गैस एंदन गर्ल्प्रेंट एंदन लॉट्टी है ज़ड साहब रोज यहां आपने वॉक के लिए जाते थे वह वाहां उधर लेफ कॉरनर पर योगा और मेडिटेशन करते थे इधर जमीन कब आओ क्या चल रहोगा क्या सब्सक्राइब है तेकिंग एविदेंस इन फोटोग्राफ मतलब मैं सुराग जुनता सर वो वाट्सप ग्रूप देन शेर सो देन मिल गैच कातल सर इट इस बूस्फुल दूइंग दिस था ना यह देवा यह सारे नमूने मेरे पल्ले पड़े मेरे कुई जदी नहीं है सुन्बे बेबी अलिवेंट बोला सर अज के लिए इतना टाइम पास काफी है जाज के ड्राइवर को डूंड कल से मिलते हैं वाल तुम श्कूटी लेकर आया जद साब के यां 15 साल ड्राइवर था अब इस गराज में काम करता है जम के इंक्वाइर ये लेते हैं सर अब चलना है साइब वही चलना है ये अब लेवे अंडे बागी सब लगे रहा हुआ साइब मेरा इसे कोई लिना देना नहीं है और कोई चाय पिलाएगा क्या आइगेट सिर फुल कड़क नरसिमा कि अरे जट साब को आखरी बार कब देखा था को में है बेभी हेलो बिना बताई कहां भाग गए पुलीस की ड्यूटी है बाई कभी भी आना जाना पड़ता है तो क्या बिना बताए जाओगे घर है के होटेल रात को सबक सिखाऊंगे इससे सवाल पूछा तुम मेरे को अकड दिखाता है सब्सक्राइब यह खाली फिले खुणनास निकाल रहा है मेरे पर यह जया जा जा और चाहिक कर चाहिका है जा चलिए सब चली सब्सक्राइब ले रहने दो साब गून निकल रहा है सर टी सर ले यह ले अच्छा गावाँ गुस्ता मत कीजिए सर दो दिन और मिलता ना तो मैं यह केज सॉल्व करके दिखा था कोई काम का नहीं है यह सर प्लीज शांत उजाए कितने साल से काम कर रहा है अभी छे मैना हो गया साब अभी शांत रहने दो साब देख रिश्वत दे रहा है साब मुझे नहीं चीए मेरी बात सुनिया नहीं नहीं चीए मरा मट्टी करा नहीं तरीका अलग है अरे मेरा तरीका देखा किदर है अबी कौन सी मनुस घड़ी थी जो इसके साथ रख दिया साब जच साब का जगरी दो हुआ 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 है मानिक वेल सर इस केस में आपके तरीके से चलेंगे ना तो कुछ भी नहीं होने वाला है कोरे कागस पर लिख के देता हूं आपका तरीका ऐसा है कि बूड़े हो जाएंगे तो भी के सॉल्म नहीं होएगा जो मन में आया वो बोल दिया सर दिल पे मत लेना ले लिया मैने दि इंस्पेक्टर रतनाकर से जरूर मिलिए क्योंकि जसाब उनसे काफी बार मिलते थे वो पलिस इंस्पेक्टर रतनाकर उसने सारे रिपोर्ट मैनेज करके अदालत में फरजी डॉकुमेंट पेश किये और जज श्री निवासन ने ये फैसला सुनाया कि वो लाश हीना की ही रतनाकर जरूर कुछ बता पाएगा थैंक यू सब सब कमिंग सर ओंडूटी सर चाहता पकड़ना आता नहीं और बंदूट चलाएगा इंस्पेक्टर रतनाकर पहले तुझे खतम करूंगा और तेरे जरी आर्चुन के मारन तक पहुचूंगा यह क्या मैं एक्जाम के लिए दिन राथ एक कर रही है और तुम घोड़े बेच के सो रहे हो तो बता मेरा बदेखा वे थार्ट एप्रिल और उस दिन हमने क्या किया था मुझे अच्छे सा याद है हम दोनों उस दिन मंदिर गए थे मैंने ब्लू कलर की साड़ी पहनी थी और तुमने ब्लैक शर वाइट पैंट के साथ और उसके बाद आइसक्रीम खाई थी मुझे सब कुछ याद है कैसे कैसे क्योंकि तुम मुझे बहुत पसंद हो पसंद याद रहती है वो सब तो ठीक है मेरी जान लेकिन पार्टिशन ओफ बेंगॉल साइमन कमिशन कैसे साइमन कमिशन 1927 तुम मुझे एक्जाम के लिए ही टैयार कर रहे हो ना हाँ में बहुत सारे इवेंट्स है होटल से तो सिर्फ शुरुआ था है अनु हाँ बुलो साइमन कमिशन पार्टिशन ओफ बेंगॉल कार्गिल वाल आपके रादे अच्छे से समझ रही हूँ आप ऑफिस जाए मैं एक्जाम देती हूँ ओके बाई सब्सक्राइब तुम्हें जाना नहीं है पंडिनाथ बोलो साइब वो रामपुरम घ्रवी आया और अपनी बीवी के साथ एक जरूरी कान से बाहर हूं फोन करता हूं काम चोड़ साला बाइकों के आजू-बाजू घूम रहा है ऐसे केस सॉल्व होएगा यह घंटा कुछ ने उखड़ने वाला अरे मैं खुदी इंवरी करें आप क्यों रिस्क ले रहे हैं उनके आने का वेट करते हैं वो आएगा तो केस सॉल्व हो जाएगा मैंने मुश्किल से बकरे को फसाया और वो आते ही क्या बोलेगा पेशल चाय पिलाओ फिर दिमाग की बती जलेगी आता तू बग मैं कैसे हैंडल करता हूं चाहिन सर बोल रहे साब वो क्या है न मार्केट में अप उनने दुकान दियेला बाड़े पे उदर एक का हाथ काड़ दिया महीं वो तो जज ने देख लिया अप उन अंदर नो बेल कोपड़ी आउट हो गया तो जान का धमकी दे दिया महीं और अप उनका इससे कोई लेने देना नह अच्छा नहीं है क्या करेगा रहे क्या उखाड लेगा तुँ आ बोला का तर पहुंचे तेरी जाब लाएं अरे साब मारता काईगों है क्या हो रहा है को लड़ चोड़ उसका निकल भार निकल अगली बार मुझसे पूछे बगएर इस केस में कुछ किया न पता नहीं कौन से नमोने को उठा के लाएं साला ये कातिल पकड़ेगा इससे तो अच्छा है कि मैं इस्तिफाई दे दूं भार में जाए केस हलो सर पंधरीनाथ है क्या हां मैं उनकी वाइफ बोलती पंधरीनाथ सर तो कब के निकल गए सर वो हमारी बच्ची को स्कूल से लेकर आने वाले थे अब दो गंटे हो गए अभी तक नहीं रहा है उटा नहीं रहें मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है सर बहुत टर लग रहा है मुझे अरे मैडम टेंशन नको मैंने उससे कहीं बेजा है वापस आता ही होगा अगली बार मुझसे पूछे बगेर इस केस में कुछ किया ना है उन्हें मेरे पर आत उटाया ना बहुत बारी बड़ेगा तेरेको पापा पापा अंजल प्लीज पेरे पापा पापा भाई वो पुलीस ने अप उनको अंजर पंजर हिला डाला उसका गवन तोटना पड़ेगा भाई इसी हाथ से मेरे भाई को मारा था ना तुने इधर लावो इसके बाद रामपुरं के आत्मियों को हाथ लगाने से बिले दस बार सोचेगा यह यह लडाई हम भाई हो की है बिकानों से आसे डेपार्टमेंट का हर एक आदमी मेरा परिवार है मेटा तुम्या खेलो अंकल ज़रा उनके सब खेल के आदे किर दो खेलो फबचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचं कि दोगे कि अपने समय साव कि अपने कि अपने नहीं आप इना सुए एम हैं एम धर से लिध लिए खोवार कि अपने उफसे कि उदक नहीं लेखिए ठना । कर दो हुई जर बुब कर दो हुई तुर हावा तुर अजबिया तुरह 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 कर दो फुरह बुरह दोस कर दो प्रफ़ हू़ थोड़ तो नियर जब सक भाई तुरह जबुड़। इंस्पेक्टर पंडरिनाथ पांडूरंग फनसेकर सब्रों और सहनशेलता को कभी किसी की कमजोरी मत समझना है साइब पंडरिनाथ वो सर एक पुलिस ऑफिसर को डेपार्टमेंट के लिए काम करना चाहिए या पबलिक के लिए वैसे दोनों का मतलब एक ही है साइब नहीं बहुत फर्क है मैं समझा नहीं सर सब समझ जाओगे एक दिन लेकिन जब तक नहीं समझोगे तब तक जैसा मैं बोलूं वैसा करते जाना तो आज का प्लान क्या है पंडरीनाथ तू रूकरे बाबा इन्हें क्या हो गया आज पहले चाई पीजिये साहिब सब्सक्राइब सब्सक्राइब मिलने को कहाता है हो सब्सक्राइब कि यह दोर तो लॉक है चल पड़ो उसकी नानी को अपने नंबर दे और बोल अगर रतनागर घर वापस आए तो हमें फोन करें सब्सक्राइब इंस्पेक्टर रतनाकर बोल रहा हूं आप मुझसे मिलने घर आये थे बात क्या है सब्सक्राइब कुछ नहीं जेन्रेल इंक्वाइर है फ्री हो क्या मिलने के लिए वैसे अभी कुछ परसनल काम में बिजी हूं थोड़ा आठीकर मिलेंगे सब्सक्राइब एक घंटा मिलने के लिए अपता भर वेट करवाती हो तो मां यह अच्छी बात नहीं है कि अ कि अ कि अ कि अ कि अ कि कि अ इसलो मुझे जाना होगा हम कल मिलते हैं क्या हुआ कल मिलते हैं न प्लीज जाओ कि भारत ना कर बोलो क्या हुआ तर किसी अन्नोन नंबर से एक धंकी का मेसेज आया सर क्या मेसेज अब लिखाया अपने आखरी पल इंजॉय कर लो मुझे बहुत धर लग रहा है सर पुलीस वाले होकर डरते हो इस वक्का हूं तुम मैं होटेल पलाल्सों में हूं सर ओके गब्राव मत मैं आता हूं ओके सर रतनागर किदर हो तुम मैं पार्किंग लॉट की तरफ जा रहा हूं सर ओके मैं आता हूं अब सर आप किदर है सुन मैं पार्किंग लॉट की तरफ जा रहा हूं चल दिया हो साहिब जहिन सर पून तो नहीं जख रहा हूं उदर देखो सर किसी अन्यों नंबर से एक धंकी का मेसेज आया है सर ओके मैं आता हूं गाड़ी नंबर क्या थे ना रत ना कर पुलीस डिपार्टमंट पर लगे इस कलंग की मौत की टिकेट तो आज मैंने काट डाली लेकिन अब इसी की मौत मुझे अर्जुन के मारन तक पहुँचाएगी पंदारीन आप साहिब मैं ठीक है साहिब ठीक है ठीक है यह क्या हो रहा है मानिका वेल जज का मर्डर केस अभी तक सॉल्व नहीं हुआ अब यह दूसर मडर वह भी हमारे डिपार्टमेंट से दोनों में कोई कनेक्शन है क्या मुझे नहीं लगता सार यह दोनों खून दो आलग अलग लोगों ने किया है मानिका वेल तुम्हे प्रेशर का अंदाजा है ना उपर साहर मुझे और वाक्त चाहिए क्लियार रिपोर्ट सब्मिट होगी सर हमारे यहां होते हुए कातल ने अपना काम कर दिया पक्का जज का मर्डर और यह कतल एक ही आदमी ने किया है दोनों अलग लोगों ने किया है नहीं साहिब मेरो को लगता है एक ही आदमी है और वो बहुत देर से हमारा पीछा कर रहा है इतना ही नहीं सर बॉम ब्लास्ट के तकरीबन तीन मिरिट के दोरान फ्लोर के सारे CCTV कैमरास हैक हो गए थे और पुराने वीडियो दिखा रहे थे एंसपेक्टर रत्नाकर को आनालेसिस के लिए जो हुके सर अभी करता हूँ जैथे और तालीज घंते पहले इंसपेक्टर रत्नाकर का मोबां किसीने हैक करके उसका सारा डेटा चुरा लिया है जिस दिवाइस पर कॉपी हुआ है वों ट्रेस हो सकता है शूर सर, इस सोनी वायो 2015 मॉडल सर, आईपी अड्रेस इंस्पेक्टर रत्मा करके मुबाइल का सारा डेटा किसी आदमी ने हैक किया था, उसके अड्रेस पता चल गया है सर केके नगर रोड नमबर टू पर रहता है, फोर्स लेके पहुंचा, मैं आथा हूँ, ओके सर, अब ज्साओें ज्साऑ ziemlich ऐसाओें, ज्साओे है मुह ही ने खूल रहा सर, साहिब, हम ग्राइवर से पूछ टाच कर रहे थे न, यही उस दिन हमारा पीछा कर रहा था? सिर्फ उस दिन ही नहीं चाय की टपरी जज का घर इंस्पेक्टर रतनाकर का घर यह हर जगह ही हमारा पीछा करा था जाला के हम नमूना है थू है देख मैं जानता हूं कि दुखा थे नहीं है चल बता लेख थासरा के निकल आउट फिश्टाइब अपने देपर्टमेंट का अथमी है अंडर कावर कर रहा है साला हमारा डिपार्टमेंट हम पर नजर रखने के लिए आजमी रखता है देगा तुने होई साम अपने ही लोगों को अपने पर भारोसा नहीं है, खाके कीट जथी नहीं है माफ करना, आप पुलिस ओफिसर नहीं लगते अरे नहीं लगने गई तो इनको पगार मिलता है सर कपराओ कल शाम डीजी पी से मीटिंग थी बूर्मानी सर माणी कवेल, मीट मिस्टर केलाश, अंडर कवर यूनिट मिल चुक हैं सर बहुत अच्छे से देखो ये एक हाई प्रोफाइल के से, कुछ चीजे बिना बताय ऊपर से डिसाइड होती है I hope you understand, हाँ बोलो केलाश Sir, ये तस्वीर इंस्पेक्टर रतनाकर के फोन से मिली है सर जज रतनाकर और उनके साथ है अर्जुन के मारन इन सब के पीछे किसी और बड़ी दाकत का हाथ है जिस तक आपको सिर्फ अर्जुन के मारन ही पहुँचा सकता है कामिया बिजनस्मेन है हो सकता है दोनों मड़र्स में इसका तालोख हो या ये अगला टागेट भी हो सकता है अगर इससे पूश्टाश की जाए तो केस को आगे बढ़ाने में हमें मदद मिल सकती है तो उसको जल्दी कॉंटेट करो मैंने कोशिश की थी सर लेकिन इस वक्त वो जर्मनी में है तो अब क्या वो मंड़े को लॉट रहे है तब उनसे मिल के बात करेंगे ओके साइब ये केस को आप सीरियसली क्यों नहीं ले रहे मेरा मतलब सीरियसली ले रहे आप एंधिन तो फ्वड़ा और सीरियOU रहेंगे तो ज्यादा बे टर रहेगा है अिकश्यली नंहीं, सांवाइब तो एक दिन में कातिल को पख़म लेंगे अरे, सर मेरा पर क्यों पख़म रहे है मुह कोई भाभा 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 अर्जुन के मारन बड़ी मचली इसके लिए अब जाल तो सोच समझ कर बिछाना पड़ेगा क्योंकि इसके जरिये ही मैं उस जोथे शक्स तक बहुत सकता हूँ और हिना की सच्चाई जान सकता हूँ बस इसी पल का इंतजार था मुझे कैसर लगता है आपको इधर ही रुके थे थैंक यूद सो मुझे है सर्गा और हुद मॉलिंग हाइ मॉर्निंग सर्षोर्री सर को तुरंती है को अरे कुछ उप्वा इस प्लीज पांच मिनिट से पर न ही लेका सर, इस फोटो में आप जद स्रीनिवास और इंस्पेक्टर रतनाकर के साथ खड़े हैं किसी शातिर दिवाग ने बहुत प्लानिंग से बखुबी इन दोनों का मर्डर किया है हमें शक है कि कातिल के अगले टागेट आप है आपकी जान को खत्रा है, आपको सतर्क रहना होगा कातिल जरूर आप पर हमला करने की खोशिश करेगा और इसलिए हमें आपकी प्रोटेक्शन का जिम्मा सोपा गया डिपार्टमेंट का कोई आदमी हर वक्त आपके साथ रहेगा और आपका आखिर जद स्रीनिवास और इंस्पेक्टर रतनाकर के साथ क्या संबन था? योरोप में तामिलनाट पुलिस की तुलना स्कॉटलेंड याड से की जाती है लेकिन आप लोग तो डिपार्टमेंट का नाम बदनाम कर रहे हैं वो देखो इस फोटो में मेरे अलावा साथ लोग है तो अब क्या वो कातिल इन साथ लोगों को भी मारने जाएगा एक फोटो क्या साथ में खिजवाली तो मतलब मैं टार्गेट बन गया क्या फिर भी मेरे सेक्रेटरी से इनके सारे एड्रेस, इमेल आईडी, फोन नमबर सभी कुछ ले लो लंच बना हुआ है, जरूर खा करने करता, थाइंक यू थाइंक यू सर आपका इस जज और इंस्पेक्टर से क्या रिष्टा था बता सकते हैं? कितनी बार पूछोगे, कुछ साल पहले जच्री निवास मेरे वकील हुआ करते थे, और रतनाकर को मैं जच के जरीए ही मिला था, उससे सिर्फ दो या तीन बार ही देखा होगा, एनिवे, थाइंक यू सर, इंक्वारी का क्या हुआ, उसके तरफ से कोई क्लू नहीं मिला है तो फिर आगे क्या प्लान है, मारण की मीटिंग के सारे डीटेल्स मेंने कमिशनर साब को दिये, अब मारण के पुलिटिकल इंफ्लेंस है इसलिए, कमिशनर के इंस्ट्रक्शन है कि हमें मारण को बिना बदा फुल प्रोडेक्शन देनी है, मेरा मतलब आज शाम को ही सकते, आज शाम को कातिल को पकड़ने के बाद, शाम को पकड़ेगा, और कल तक फासी भी दे दिखा, क्या, बात यह कि डिपार्टमेंट से बहुत प्रेशर है, इसलिए कमिशनर ने जल्दी, अच्छा एक बात तो बता, छे माईने पहले तेरी बिल्डिंग के वाच्च मैन का ख में रोड पे कितने लोग हैं, सर, यहां पाच ओफिसर्स हैं, बी अलर्ट, आरे अपाम नहीं तो, सिंपल डूसा ही बना दो, हाँ, ठीक है, यह आवाज कैसी, मच्छर, इधर तीन ओफिसर्स हैं, सर, इतने काफी नहीं है, छे होने चाहिए, सुनो, आज रा टाइम पर घर आना है तुम्हें, हमारे काबिल ओफिसर है, सब समल देगा, बाइ, हाँ, बोलो, अच्छा, तुमने वहां का रास्ता बंद कर दिया, सर, बैरिकेट लगा के रास्ता बंद कर दिया, चोखना रहना, मुद्टू, कहिए सर, वौकी टॉकी की आवास काम करने बोलिया है, वो मुद्टू, पुल्ली, बच्छा, हमें जिंदा पगणना है, सर, वो पीन की तरफ से भाग रहे हैं, आलिपी, आलिपी, वो पीन की तरफ से भाग रहे हैं, सर, चार बंद की तर लह, प persuaded हैं छब रहे हैं, अकांपक कि रात को ठीक 11 बजे आपको मारन के घर में बुसना है मैं आपको बैक साइड पे मिलूँगा आपका काम हो गया अब जाहिए किसी को भी छोड़ना बाद सर साइब पकड़ में नहीं आए ओ नौ सर हमने आपको अब समझ में आया हमने क्यों चेताव नहीं दी थी समझ में नहीं आ रहा है सर यह हो क्या रहा है मुझे आखिर कोई क्यों मारना चाहेगा सर करा पाद में जान से मार देने की धमकी दिये मुझे वाट मानिक वेल कहां है इस वक्त सर अपॉंट्मेंट है बोलो स्कॉट्लेंड यार्ड पुलीस आई है अगर प्रेस को पता चला कि मेरी जान को खत्रा है मेरी शेर वैलू 20 तक के गिर जाएगी बीस्त का मतलब कितना होता है लगबग 50 करोड बड़ी रखम है धमकी देना के 50 करोड अगर टपका दिया तो नहीं मैं तो ऐसे पुल रहा था यह मजाग नहीं है मानिक वेल मैंने तो कंपनी नहीं पूरे 500 करोड का लॉस 500 करोड तो सर पचास करोड का बीस्त का दस करोड होता ना सर तो क्यों ना हमें एक डील करते हैं सर वो दस करोड आप मुझे दीजे और मैं इस बात का ख्याल रखूँगा कि आपको कुछ ना हो खास ख्याल विट एक्स्ट्रा केर खुदी अमराज भी आपको छू नहीं सकेगा इतना क्या सोच रहे हो सर और मैं आपके मुनाफ़े में नहीं आपके नुकसान में हिस्सा माग रहा हूँ कुछ बाते हैं जो सिर्फ मेरे सिवाय और कोई नहीं जानता मुझे किसी पर भी विश्वास नहीं है IPS खतम करने के बाद मैंने भी इमानदारी का रास्था चना था जो सबक और सीख IPS ट्रेनिंग में मुझे नहीं मिला उसे एक घटना ने मुझे सिखा दिया तो ये दूसरी इनिंग्स मैंने सरफ पैसो के लिए खेलने का फैसला लिया मुझे करोडों में खेलना है सर थोड़ा अपने बारे में कुछ और बताईए मैं आपको अपना अदर्श बनाना चाहता हूँ अरे हमें भी आपकी लाइस्टाइल की जड़क मिलनी चाहिए देखो कितना बड़ा घर है आपका बाजू में भीच अंदर स्वेमिंग पूल मस्त है मुझे अपने सारे धंदों के बारे में बताईए सर मैं आपके बहुत काम की चीज़ हूँ तरह तरह हूँ यंद बाहर वने चामुर्ण कायमेर फोड चाहलू को जब चब पे अपनी फोर्स तैना थे सर security बढ़ियाद इंप्रेसिव thank you sure okay okay thank you सब कमिशनर साइब hello yes sir कैसे चल रहा है मानिकावल I will take care sir जब चावली कैसे असे घड़ रहा है उव झाल झाल पुम सार प्रह्ल इमीजेटली ऑपोसिट बिल्डिंग को सर्च करो जाओ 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 सामने की बिल्डिंग पर लगे सारे कैमरास दिखाओ मुझे कि अंदा इंदर पूरा चेक किया मैंने खाली राइफल मिला और कुछ नहीं बढ़िया काम किया रूद्र मानिक वेल थैंक यू सर्व सिक्यूरिटी इतनी टाइट होने के बावजूद आस पास आये बिना ही उसने गोली चला ही थी सामने की अंडर कंस्ट्रक्शन बिल्डिं थैंक यू मानिक वेल इस कमीने का भरोसा तो जीत लिया है लेकिन इसका मूँ खुलवाने के लिए कुछ और करना पड़ेगा मारन पर हमला रात नौ बजे हुआ था आस-पास के इलाके का CCTV फुटेज देखना होगा कुछ तो हाथ जरूर लगेगा जिस खुबी से खातिल भाग निकला एक बात तो साफ है कि वो अकेला उपरेट नहीं कर रहा है उसके साथ जरूर कोई है और उससे आस-पास का इलाका अपनी हथेली से बहतर मागू है ओ माई गॉड यही तो हमें चक्मा देकर भागा था वही गुलाबी कमीज वही टोपी यह तो पुरानी मस्जिद वाला इलाका है मस्जिद के गेट के सी सी टीवी कैमरे से कातिल की शकल जरूर दिख जाएगी देखें मुझे मस्जिद के गेट पे जो सी सी टीवी कैमरा है उसका फुटेज चाहिए अल्लाहु एक्बर, अल्लाहु एक्बर मानिक वेल, पैसे पहुंच गए? पैसे का क्या है सर, वो तो पहुंची जाएगा आपको एक वीडियो बेजाया, देख लीजेगा पासे अब तक तो सही पड़ रहे थे, लेकिन अब महरे इस तरह चलाने थे कि जीते जीते दुश्मन की नाक के नीचे से फते हासिल हो शक की सारी सुया नसरतुला की तरफ घुमाना जरूरी था, इससे एक पत्थर से दो पंची मारे जाएंगे वीडियो देख लिया सर देख लिया माने क्वेल जज को भी इसी ने मारा, इंस्पेक्टर को प्लास्ट में भी इसी ने मारा यही था जो आपको मारने आपके घर आया था और स्नाइपर भी यही था देखो तुम चाहो तो और पैसे ले लो, बस उड़ा दो से उड़ा देंगे लेकिन लफड़ा क्या था उस बुड़े के साथ बिजनेस में बंती नहीं थी हमारी गबराने का नहीं सर उसे पाताल से भी ढून कर आपके सामने खड़ा कर दूँगा मैं रिलाक्स किताबों में जो बढ़ाया जाता था सर ये दुनिया उसे बिलकुल अलग है कुछ सही नहीं है सर जब नियाय की ही संस्थानों में फरेब, सीना जोरी, दगाबाजी की होती है जैजैकार तब आता हूँ मैं बनके रुद्रावतार, रुद्रावतार मैं रुद्रमानिकवेल शपत लेता हूँ पूरी श्रत्था और निष्ठा के साथ भारत के संब्धान की रक्षा करूँगा मुझे अपने देश पर घर्भ है और मैं हमेशा भारत माता की सेवा करूँगा जैहिर अरे हमें भी आपकी लाइफस्टाइल की जड़क मिलनी चाहिए मारन ने आज तक उस चौथे शक्स का सिक्र भी नहीं किया था लेकिन इंसान का मोथ तब खुलता है जब उसके मन में खौफ पैदा हो अब तु मेरे पिज़ाए चाल में फच चुका है मारन अब देखना मैं कैसे तेरे जरी उस चौथे शक्स को पकड़ूगा हिना को ठुमना ही मेरी सिंदकी का मकसद है सर इस बुढ़े आदमी का नाम नसरतुल्ला है पुलिस रिकॉर्ड तो यही कहता है लेकिन सर ये बुढ़ा आखिर मारन को क्यों मारना चाहता है क्या जज और इंस्पेक्टर के खुन से भी इसका कुछ लेना देना है मेरे इंवेस्टिकेशन के मताबिक मतब मैं उसके गाउं जाकर उसके नजदी की लोगों से मिला और आखिर में जब मैं उसके घर गया तो मुझे उसके हाथों से लिखी एक डाइरी मिली डाइरी में साफ लिखा हुआ था कि नसरतुल्ला मारन को जज स्री निवास को और इंस्पेक्टर रतनाकर को अपनी पोती हीना का गातिल समज़ता था याद है आपको मारन हाल ही में MeToo के दोरान जेल गया था उसको जेल भेजने वाली इस गूढ़हे की पोती हीना ही थी जज स्री निवास और रतनाकर की मदद से मारन तो जिलसर यहा हो गया लेकिन अगले दिन ही उसकी पोती हीना की मौद एक ट्रेन आक्सिडेंट के कारण हो गई और तभी से ये तीनों इसके रदार बत आ गए इन लोगों को मारने से पहले उसने मैंगलोर में इलीगल तरीके से बंदू के खरीदने की कोशिश की थी नसरतुला आवैद हतिया रखने के जुर्म में यहां बंथा उसके जेल के एक साथी को फांसी की सजा सुनाई गे और उसे फांसी दी गे दूसरा एक साथी था भूमी नाथर पिछले हफते ही जेल से बाहर निकला है अब जैसे ही जज के मर्डर में इस्तेमाल हुई वो दूसरी गन की डीटेल्स हमें मिलेंगी हम ये केस क्लोज कर सकते हैं गुड जॉब कैलाज कि नए होटल प्रजेक्ट के सारे डीटेल्स चेक किये तुमने भेने तो साथ उपर वाला सब देखता है प्राट मारं के साथ वक्त गुजारने के बाद ही एहसास हुआ कि एक मंझे हुए जुवारी की तरह, जितने पत्ते उसके हाथ में हैं, उतने ही उसके आस्तीन में भी हैं। मारन से उस चौथे शक्स की जानकारी हासिल करना लगभग ना मुम्किन है। लेकिन जब सारे दर्वासे बंद हो जाते हैं, भागवान कोई ना कोई दर्वासा जरूर खोल देता है। आखर देर क्यों हो रही है। अब… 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 अब तके वोलूनी भार मतना है। झाल जब झाल इस तरह आए जल्दी जल्दी सर पेट के अंदर कांच के टुकड़े फासे आप्रेशन करना ही पड़ेगा कंडेशन सीरियस है एक काम कीजे आप कंसेंट फॉर्म साइन कर देजिए डोक्टर वो बचतो जाएंगे ना सॉरी लेकिन अभी कुछ क्याना मुश्किल है आप्रेशन के बाद ही पता चलेगा अर्जुन के बारत ही है यह सर डॉक्तर चंदर शेखर है मरीज की हालत बहुत ही नाजुक है सर हम कोशिश कर रहे हैं तुम खर्चे की परवाह मत करो उसकी जान बचनी चाहिए जरूरी है तो फॉरण से डॉक्टर्स मुला लो मैं अरेंज कर दूंगा ठीक है सर अब कैसे हालत है उसकी सर अपरेशन जालिये कर्डिशन सीरियस है उसे इस तरह कैसे भीजिया तुमने बिना किसी बैक आप के बिना किसी सिक्यूरिटी के कैसे हुआ यह कैसे हुआ यह चिंता मत करो ठीक हो जाएगा पूरा डिपार्टमेंट आपके साथ है मुर्ति अब तुम्हारा पूरा ध्यान मानिक अवेल के रिकावरी पर रखो और वो मुझे ड्यूटी पर वापस चाहिए हुआ। मारन को मारने कोई क्यूं आएगा कहीं उस चोथे शक्सनतों से नहीं बेचाए होटल क्लासिक में एक राक्षस की नजर उस पर पड़ गई अर्जुन के मारन अब जो मैं बूलने वाला हूँ वो ध्यान से सुनना है होई साथ तुम्हें होटल क्लासिक जाना है और इस साल की सारी CCTV फुटेच लाकर मुझे देनी है इस साल का तुम्हारे होटल का सारा CCTV फुटेज हमको मंगता है सौरी सर लेकिन पिछले मैंने जो आग लगी थी उसमें सारा CCTV फुटेज जलकर राक हो गया सर हमने पुली स्टेशन में भी कंप्लेंट कर दी है अब आगे जो भी करना है बाद मैं बताऊंगा होई साथ हाँ साथ केस के बारे में कुछ बात करनी है जी बुली बीस मही को उसी होटल में एक आड फिल्म की शूटिंग होई थी प्रोडक्शन कंपनी के पास पक्का फोटेज होगी उस दिन की उनका पता लगाओ चल्दी से चल्दी ठीक है साइब जैसा बोला वाई सेच का तेरा सेट के दर है आप चाहिए प्योंगे साथ बिस्की पिला साइम हार्ड डिस्क अब ही करना जरूरी है क्या बस तोड़ी जिदेर आप चल्दा आप चल्दा जरूरी है अब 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 आर्मरी से कार्टी केन बोल रहा हूं सर हाँ बोला ना सर जर्च के मडर में जो गन इस्तमाल हुई थी उसकी डिटेल्स मिल गए अब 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 उसके पास एक आइफोन 10 है डाइमंड एडिशन चन्नाई के सारे आइफोन डीला से पूछताज करो वह फोन एक स्पेशल एडिशन फोन है खरीदारों के लिस्ट स्यादा लंबी नहीं होगी साहिप पता लगा है मैंने फुल डेड़ सो लोगों नहीं फोन खरीद है परचेस डेट एज के मताबिक सब शॉट लिस्ट करो रिक रिक टीगा रिक टीगा पर पर हमला हुआ था उसी दिन एक फोन की लोकेशन से मारन के ओफिस से मैच हो रही है लोकेशन शेयर करो लेकिन साहिब आप अकेले जा रहे हैं इस बार में तयार हूँ झाल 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 प्रुद्र मानिक वेल, मरन को मारने के लिए मैंने ही आदमी भेजा था, लेकिन तुम मुझे बाद न बकड़ना, पहले अपनी बीवी को तो बचा ले मानिक, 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 एक आए कर दो कि दो दो किर दो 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 कि पर को दिलना लुटारा रसा अ कि अ झाल कि अ जाला के अ वह जारा बुब दो दो, अ कि अ जाला है? कि अगे बित आदिन को खाया शो हमें पर अगsystem को तक रहा रहाँ कि जो रहाँ कि यो जगिए तक भाया रहाँ कि अवब्न आदिस का रहाँ कि अवाँ रादिस्टा बदूशा खाया है चोड़ा उसे, चोड़ तो, चोड़ा कोड़ा है कि कोड़िए को पारी के वार और नंड़ा वार्य कि कख़ल अदना पाने! अनुम, ठीको? हामे ठीको इंग एम राग ऐाग आव वाग याग इंग बढ़ तार लाग में अजैा है? जार लोगर भारेश वार लोगर को नुछ पाया है? जार आर लोगर है? जार वार लोगर है? किस के लिए काम करता है तू? किसा खू.. मानिक वेल ये कौन था सर क्यों मारने आया था ये मुझे उस दिन वो बुढधा आदमी आपको मारने के लिए आज ये आगे और कौन कौन आने वाला है किसी को कुछ पता ही नहीं सर आखों पर पट्टी बान के कुछ जाने बिना मैं आगे कुछ नहीं कर सकता सॉरी रुद्रा मैंने तुमसे कुछ चुपाया है इन सब घटनाओं का कारण सिर्फ एक ही आदमी है और वो है बाइकल विरिंसिया इंडिस्ट्रीज का नाम तो सुना ही होगा तुमने उसका माली नाशनल और इंटरनाशनल लेविल पे बड़ा ही काम्याब बिजनसमैन उपर बैठे कई नेताओं का भी उसे सपोर्ट है मैं माइकल का पार्टनर हुआ करता था एक दिन उसने एक बड़े प्रजेक्ट में मुझे पार्टनर्शिप देने की बात की और मुझे क्लासिक होटल बुलाया होटल जाके मुझे पता चला कि माइकल का असली धंदा कुछ और ही था माइकल लड़कियों को बेचने का सिंडिकेट चलाता है उसे दिन क्लासिक होटल की लिफ्ट में वो एक लड़की से टकराया जो कि इस बुढ़े की बुती हिना थी हिना कुछ पैसे कमाने के लिए पार्ट टाइम मॉडलिंग कर दी थी बाद बाद करता हूँ हाई तुम्हारा नमबर मिल सकते हैं तुम उस मीटिंग के दारान मुझे बता चला उस लड़की ने उसकी इंसेट की थी बुड मॉनिंग मिस्टर माइकल जज और इंस्पेक्टर भी साथ में आये हैं हाई माइकल ने मुझे जज श्री निवास और इंस्पेक्टर रतनागर को साथ लाने को आया है सर आपने ही उने बुलाया था हमारी मदद के लिए आये हैं सर आप अपने प्रजेक्ट के लिए उनसे मिलना चाहते थे कोई परिशानी है माइकल ने मुझे बताया कि वो उस लड़की को किसी भी हाल में चाहता है और मुझे उसे फ़साने को का माइकल के साथ हाथ मिलाने का मतलब करोडों में खेलने समान था मैं उसकी दोस्ती खोना नहीं चाहता था इसलिए मैं तुरंत काम पर लग गया उस लड़की का नाम क्या है हीना सर कॉलेज में पढ़ती है पार्ट टाइम मॉडलिंग भी करती है नमबर दोसका सॉरी सर वो उस टाइप की लड़की बिलकुल नहीं है एजेंट से उसका नमबर लेकर मैंने खुद उससे बात की उसने उसका इशू बनाया और मुझे गिरफतार करा दी जिन्दगी में कभी भी मेरी इतनी बेजती नहीं हुई थी जच्छी निवासन की वज़े से आसानी से छूट किया जैसे ही बाहर निकला मुझे उस लड़की को मारना था मेरे आदमी उसे उठाकर मेरे पास देया जाने दो मुझे प्लीज छोड़ दो प्लीज मुझे जाने दो प्लीज छोड़ दो मुझे मैं तुमारे आगे हाथ चोड़ती हूँ मुझे गिरफ्टार करवाया था माइकल ने मुझे फोन करके उसे मारने से रोग दिया और उसे उसके पास भेजने के लिए कहा उस लड़की के ब्लड गुरुप से मिलती जुलती लाश हमने हासल की और एक चलती ट्रेन के सामने फेंग दी इंस्पेक्टर रतना कर इस मामले में काम आया उन्होंने इन्मेस्टिगेशन रिपोर्ट मैनेज करके ये साबित कर दिया कि वो लाश ही ना की दिया चलो इंस्पेक्टर निकलते हैं लेट हो गया है कि मैं ही जाता हूं पहले जट साब रुक जाइए मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूं कि जाने दो मुझे जाने दो फिर मैंने उससे माइकल के पास भीज दिया माइकल उससे अपने ECR के गोडाउन में लेकर चला गया और जो वो हर एक लड़की के साथ करता है उसने वो हीना के साथ भी किया उसे बेचने से पहले माइकल उसके साथ बहुत बद सलुकी से पेचा है और उसने अब तक हीना को उसी गोडाउन में बांद कर रखा हुआ है प्लीज मुझे चाने दो मैं तुमारे आगे हाँ चोड़ते हूं मुझे चाने दो यह लो मना का जाएगा बल्स प्लीज। प्लीज मुझे चॉर्ण जदो, रिए घात ताने sama करूप, प्लीज, प्लीज, प्लीज। फ्लीज, ग्ली प्लीज जदो, बलीज, को कैわか। आई पीएस गोल्ड मेडल के साथ पास किया है मैंने तेरे जैसे कमीनों के तलवे चाटने के लिए नहीं नहीं कपका मार देता तुझे माइकल ये नाम इस पल का इंतजार किया है मैंने नहीं मार पे मुझे मत बारो मत बारो छोड़ दो जब नयाय की ही संस्थानों में फरेब, सीना सोरी, दगाबाजी की होती है चैजेकार दाबाता हूं मैं बनके रुद्रावतार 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 जो, लो, जो, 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 we don't? आरमजी. कौन है इस लड़की? क्या हो एसके साथ? एक सकिन मैं पानी लेकर आती हूं नहीं नहीं मेरे पास मताना मुझे छोड़ दो मुझे जाने दो प्लीज कुछ मत गरना मुझे जोड़ दो मैने दुस्वीरिया मुझे माफ कर दो मैने अधर कुछ लें बिका रहा है अरे शांसे दो कुछ नहीं हुग만 दरहो मुझे जैसे नहीक साथ टो मुझे भानी दिनलो मशर्ने के को ही बाठ नहीं मैने मुख मरो मद दो मुख अ सर, अर्जुन के मारन की मौत हो गई है, मामला हाथ से निकला जा रहा है तुम्हें एक अड्रेस भेज रहा हूँ, जल से जल यहां आजाओ और हाँ, यूनिफॉर्म में आना फिलहाल, तुम्हारे लिए यह घर ही सेव जगा है भाईया, आप उन सब को पक्का मार डालोगे ना उन्हें जीनेंगा कोई अधिकार नहीं है, प्लीज ना मेरे साथ जो हुआ, वो किसी और लड़की के साथ ना हो उन्हें कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए, भाईया उन्हें सब को मार डालो, और उस माइकल को बिल्कुल मत छोड़ना मेरी जैसे और बहुत सारी लड़कीयों के साथ भी वो यह सब कर चुका है उसे माच छोड़ना, भाईया बुल्मोरिंग मेर्व माइकल, किसी बात की चिंता मत करो, सब कंट्रोल में उस बुढ़ाओ को कब पकड़ोगे तुम? सुनो माइकल, हमने उसे पकड़ने के लिए पूरी तैयारी कर ली सरकार का भी फुल सपोर्ट है, डरने की कोई बात नहीं है बुढ़ाओ को कब पकड़ोगे तुम, हाँ माइकल, प्लीज समझने की कोशिश करो तेरे सारे काले चिठे खौल दूगा सर, आपको मैम बुला रही है माडम क्यों मूर्ती, एक बुढ़ाओ को पकड़ना कितना मुश्किल है आगर है कौन वो, बारा घंटे में माइकल को खत्म करने की धमकी दिया है उसने माडम, बहुत कॉम्लिकेटर केस है, हम सब जानते हैं हम पूरी कोशिश कर रहे हैं और आप कोशिश कर रहे हैं, तीन मुर्डर कर चुका है, पहले मेसेज भेज कर ये बुढ़ा येस मैडम फिर देखो मूर्ती, ये सब हुँआ बहुत कर लिया तुमने, तीन नामचीन लोगों का मुर्डर हुआ है पूरी पलीस फोर्स मिलकर भी एक बुढ़े को नहीं डूण सकती, बात समझ में आ रही है आज माइकल को मारने की धमकी दिये, कल मुझे मार दालेगा तो जज के मुर्डर के बाद से, रूद्रा मानिका वेल इस ओपरेशन को लीड कर रहा है क्या नाम बताया उसका? रूद्रा मानिका वेल वह, क्या दमदार नाम है, कहा है वो? क्या बुला उस साले को? मैंने उसे उत्तिला कर दिये, वो आताय होगा माइकल शान प्यूद्रा मादम, यह शुरू से ही इस केस पर काम कर रहा है, वेरी ब्रिलियन्ट, इसने सच मुछ इस केस पर बहुत अच्छा का क्या मदाओ उद्धे को तो नहीं पकड़ पाया मुझे इसकी हिस्ट्री नहीं सुननीए मानिक वेल, अपसे तिलक इस केस का इंचार्ज रहेगा तुम बस उसे असिस्ट करो, और इस केस में उसे क्या मदच चाहिए वो तो ओय, रुद्रा मानिक वेल, आउट अपसे यह केस तिलक लीट करेगा, और तो उसका असिस्टन्ट होगा सॉरी तो तुम हो रुद्रा मानिक वेल, एक मामूली बुढ़े को गोली नहीं मार सकते उसे तो मैं आज रात को ही अंदर कर दूंगा, देखना तुम असिस्टन्ट रहकर ही सही, लेकिन अपना काम निकालना आता है मुझे जैसा मैंने पहले बताया था, इस टाइप की गन्स हम अब इंपोर्ट नहीं कर रहे हैं क्योंकि यह बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिगेटड है गन ओनर्स के लिस्ट मिल सकती है मुझे, और क्या डिपाट्मेंट में यह गन किसी भी ऑफिसर ने यूज की है क्या नहीं, मुझे ऐसा नहीं लगता, एक मिनट, एक मिनट, दोहजार नौ की आईडिय ट्रेनिंग के बैच को, शायद हमने यह गन्स उस बैच को ट्रेनिंग के भिजवाई थी, उस बैच के ऑफिसर्स की लिस्ट मिल सकती है मुझे, हाँ मैं कोशिश करता हूँ आपको भेजन एक मिनट लीचे हाँ, हाँ हाँ, ठीक है माँ, हलो, माइकल, सेक्योरिटी परफेक्ट है न, साब कुछ ठीक है, पर यह पुलिस, एक तम साप पालने जैसा है, कितना भी दूद पिलाओ, डसेगा ही, यही फितरत है इनकी, माइकल, कोई प्रॉब्लम है क्या, अगर कोई प्रॉब्लम हुई भी तो, आज अगर यमराज भी आ जाया तो मुझे टेंशन नहीं है, सर, सेक्यूरिटी कैमेराज चारो और हैं, और तो और घर के हर कोने में कॉंस्टेबल स्टैनाद किये गए हैं, घर के इर्दगेट, ड्रोन्स घूम रहे हैं, पूरा एरिया कवर हो रहा है, सर, सर, सब कुछ हमारे कंट्रोल में है, सर, आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, मुझे तुमारा डेपार्टमेंट पर भरोसा नहीं है, लेकिन तुम पर है, सर, सब कुछ कंट्रोल में है, सर, आपको ड़रने की कोई, सर, बात सुनिये, सर, बाहर सेफ नहीं है, सर, मैडम माइकल सर दो निकल रहे हैं, तो उसे वहाँ पहुचाओ और उसकी हिपाज़त करो, जी मैम, मैं उनके पीछे जा रहा हूँ, ओके डूइट, चलो, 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 सर, भुमिनाथम जो नसरतुल्ला के साथ जेल में था, उसका पता चल गया है, वो रायलपुरम की वर्ट्रॉप में काम करता है, साथ, नसरतुल्ला तो किसी से बात ही नहीं करता था, हर वक्त खामोश रहता था, ज़रा ठीक से सोचो, बहुत ही इंपोर्टन्ट केस है, साथ, जेल में वो एसीपी, रुद्रा मानिका वैल भी कुछ दिन था, एक दो बार नसरतुल्ला को उससे बात करते हुए देखा था मैंने साथ, क्या खा, रुद्रा मानिक वैल? हाँ साथ, आप ही के डिपार्टमेंट का है, बोलिए कैलाश सार, रुद्रा मानिक वैल ने मैंगलोर जेल में सजा काटी है? हाँ, काटी थी ना, असिस्टन कमिशनर पुलीस रुद्रा मानिका वैल ने अपनी डूटी में लापरवाही बढ़ती है, और उनकी गहर जिमेदारी के वज़े से एक बेगुना की जान चली गई, IPC सेक्शन 287 के मताबिक अदालत उसे 6 महीनों की सजा सुडाती है, होई, यह तुम्हें मुझे पहले क्यों नहीं बता है? सर, वो सिर्फ 3-4 दिन के लिए नसरतुला के सेल में शिफ्ट हुआ था, क्योंकि उसके सेल में कुछ इश्यू था, वैसे वो दोनों सेम दिन रिहा भी हो गए थे, लेकिन आप अभी क्यों पूछ रहें साब? चुब रहाओ, फॉन डखो. इस जगे को पूरी तरह सिर्फ करते हैं, फिक्र मत कीजिए सर, हम तैयार कें, कमाउन गाइज, सर, यह कहां गया चानक? कहां गया है वो, कहां गया है माइकल? सर, बोल, जल्दी बोल! सर, वहाँ जो हुआ उसके लिए माफी जाता हूँ, यह जगह सुरक्षित कर दी है. यह गधों, यहां क्यों आगे तुम लोग? जाओ, उपर जाके समालो, यहां मुझे तुमारी ज़रूत नहीं है, के राओ, आओ, आओ! आओ! हेलो? रुद्रा मानिक वेल के हैंडल किये हुए केस की जानकारी मिली? सर, मैंगलोर में उन्होंने ड्यूटी के दौरान टोटल साथ केस हैंडल किये थे. चार को तो वह जेल भेज भाये थे, लेकिन तीन को छोड़ना पड़ा, क्योंकि उनकी पहुँच बहुत उपर तक थी. तीनों के कांटैक्ट नमर मिल सकते हैं? सॉरी सर, तीनों की हाल में डेथ हो चुकी है, सर. कैसे? सर, एक केस में आरोपी के भाई ने उसे मार डा रहा. दूसरे केस में उसके दुश्मन ने उसे मार दिया. और दीसरे ने खुदकुशी कर लिए. इन तीनों में कोई कनेक्शन? ये तीनों लोग गन शूट में मारे गया हैं, सर. और कोई कनेक्शन नहीं हैं. गन शूट में? यस, सर. अचा, एक काम करो. मुझे पोस्ट मॉटम और फॉरेंसिक रिपोर्ट मेल करो. सुनो दिलग, सब ठीक है वहाँ? जी, सर. अंडर्ग्राउंड में एक बंकर बना दिया है उसमें, सर. अब कामॉन, कामॉन, लेट्स को. नंदा, कवर तो उसको. जा हो रहे, वहाँ पर? सर, सर, प्लीस आपता रहिए. आप मार राता है, प्लीस आपता रहिए. हमें कोई बुलिट्स नहीं मिली. प्रॉपर ट्रेनिंग के बिना गन को इस्तमाल नहीं कर सकते हैं, सर. रोद्रा मानिका वैल गन स्पेशलिस्ट है. ये तीनों लोग गन शूट में मारे गए हैं, सर. और कोई कनेक्शन नहीं है. तुम नहीं जम्झोंगे, जब तक खुद्पे नहीं भी देगी. तुम नहीं कर रहा हैं? तुम नहीं कर रहा हैं? और यहां कर रहा हैं? वो अब उठाया हैं क्या? अब बोलते को नहीं? मैंने अभी आपको 2009 की आइडियो ट्रेणिंग बैच की लिस्ट भेजी है. आप एमिल चेक कर सकते हैं. माइकल! आपी चाहे चितना भी दूर भाग ले. विधा था के कहर से बचता नहीं. एक केस में, आरोपी के भाई ने उसे माल डाला. दूसरा उसके दुश्मन के हाथों मारा गया. और जब जब इस धर्ती पर अधर्म होगा, विधात अलेगा रुत्रावतार. और तीसरे ने खुद्खुशी कर दे. आप लेक! माने कवल ही है, रुत्रावतार. मुझे बात भारो, प्लीज. उन्हें जान से मार डालो, भाया. उसे मार दो ना साथ. मेरे साथ जो हुआ वो किसी और के साथ नहीं होना चाहिए. लड़की की लाश पूरी तरह से जली हुई थी साथ. इस केस को कोर्ट में थाबित करना नामुंकिन है. यह बंदुक किसी काम की नहीं है, साथ. यहां कानून थो बहुत है, लेकिन साला, लेकिन इनसाफ नहीं. इन सब के पीछे किसी और बड़ी ताकत का हाथ है. इस बुड़े को जिन्दा बगड़ने की कोशिश की मैंने. इसका अगला टार्गेट कोई मिनिस्टर था, लेकिन माइकल को गोली मार दी. और यह बुड़्धा मुझे मारना चाहता था, इसलिए मैंने उसे खतम कर डाला. गोड़ जॉब मानिकर भेल. तेंके साहर. एमुलेट फुराकर बोड़ी रखालू. वारे की वैंने अपसे तेलाक इस केस गाइन चाल आज junior. माइकल कोई प्रॉब्लम है क्या अगर कोई प्रॉब्लम हुई भी तो एक महफूस जगह है मेरा गेस्ट हाउस मेरी अंडरग्राउंड गुफा वहां जाऊंगा मैं आज अगर यह अमराज भी आ जाया तो मुझे टेंशन नहीं है भाई वो पॉजिटिव ग्रॉप वाली एक इन से मिलती जुलती लाज चाहिए मैंगलोर में मैंने आपके लिए सारा इंतरा कर दिया है तुम वहां जाकर अपनी पढ़ाई पूरी कर सकते हैं यू भाईया बेस्ट अफ्लाइब हो रुद्रा मानिकबर सर गया चाला की से अपने सारे सबूत मिटा दी पर दाट्स नोट दी एंड अफ ते स्टोरी मैं साप के बिल से भी सबूत निकाल लेता हूं सर रेटायर होने से पहले आपको अरेस्ट कर लोगा सर बेस्ट अफ्लाग लेरे गिंते रहो मैं चकना लेगर आता हूं यह सच है कि पुलिस निस्वार्त सेवा करती है पर किसकी किसकी सेवा डिपार्टमेंट की नेताओं की या पबलिक की इस सवाल का जवाब मुझे आखिरकार मिल गया जो राह मुझे मेरा सवीर दिखाएगा मैं उसी रहा पर चलूँगा धरम के रास्ते चलूँगा और आखरी सांस तक मेरा फर्स दिभाओंगा अभी तो सर्फ शुरुआत है बहुत दूर जाना है मुझे हुआ हुआ